और पुनः जब सारे प्रश्नों को सॉल्व कर लें और उनके पास समय बचता है तो फिर उस प्रश्न पर लौट कर आएँ और उसको सॉल्व करने की कोशिश करें। एक है कि वो प्रश्न सॉल्व कर रहे हैं और साथ साथ अंकित करते चले जाते हैं।
नमस्कार, आप news4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। लंबे समय से विवाद के बाद बीपीएससी सड़सठवीं की परीक्षा 30 सितंबर को होने जा रही है। इस, इसी क्रम में हम पहुंच चुके हैं Chanakya IAS Academy में और यहां बीपीएससी की तैयारी की जाती है। शिक्षक से बात करने की कोशिश करेंगे कि अंतिम समय में बच्चे कैसे पढ़ाई करें, कैसे नोट्स को जो है वो रिवाइज करें। हमारे साथ हैं कृष्णा सर। सर, स्वागत है आपका news4Nation में।
धन्यवाद। जैसा कि आपने कहा कि अंतिम समय में किस तरीके से विद्यार्थियों को तैयारी करनी चाहिए, तो देखिए क्या है कि अब जिनकी तैयारी होनी थी वो तो अपना पूरे साल में उन्होंने अच्छे से अपनी तैयारी कर ही ली होगी। दो दिन का समय है, इस दो दिन को कैसे चैनलाइज़ किया जाए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। मेरा इसमें विद्यार्थियों को दो तीन बड़ा ही महत्वपूर्ण सलाह है, जिसमें कि सबसे पहले तो अभी विद्यार्थियों को ये लगता रहता है लास्ट टाइम में कि मेरा ये छूट गया, मेरा वो छूट गया, मेरा इसका रिवीजन नहीं हुआ, मेरा उसका रिवीजन नहीं हुआ, और इस कारण से वो थोड़ी सी एंजाइटी के शिकार हो जाते हैं। तो मेरा ऐसे विद्यार्थियों से ये आग्रह है कि देखिए पूरे वर्ष आपने तैयारी की है और अंतिम समय तक हर टॉपिक का रिवीजन एक साथ संपूर्ण नहीं हो सकता है। चूँकि आपने बहुत अच्छे से पढ़ाई की है इसलिए वो सब आपको प्रश्न मिलने के बाद याद आता चला जाएगा। इसलिए अब बहुत ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, प्रेशर में आने की आवश्यकता नहीं है। इस दो दिन को आप इस तरीके से संयोजित करें जिसमें कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो पीछे के रिवीजन कर सकें। यदि आपको लगता है कि दो चार घंटे में कोई नया टॉपिक हम कर सकते हैं और वो टॉपिक इंपॉर्टेंट है तो उसको भी कर सकते हैं आप। साथ साथ कोई बड़ा टारगेट फिक्स करने की ज़रूरत नहीं है जो पूरा ही ना हो। आपको अच्छी नींद लेनी चाहिए, समय से सोना चाहिए, समय से उठना चाहिए। कुल मिलाकर मेरी बात जो है वो ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि आप रिलैक्स हो जाइए। अब जो कुछ भी आपको करना था ऑलमोस्ट आपने कर लिया है और इस दो दिन को आप ब्रशअप के मोड में ही सिर्फ लेकर जाएं। दूसरी बात, <clears throat> परीक्षा भवन में एक घंटा पहले पहुंचने की कोशिश कीजिए। बहुत सारे विद्यार्थी हैं जिनका सेंटर ऐसे शहरों में भी होगा जहां वो पहले नहीं गए होंगे। उनको चाहिए कि वो पता कर लें कि जहां वो रुक रहे हैं, रह रहे हैं, ठहर रहे हैं, वहां से उनका सेंटर कितनी दूरी पर है, कितनी देर में वो सामान्यतः अमूमन वहां पहुंच सकते हैं। उसके हिसाब से वो अपने आप को तैयार करें और सेंटर पर एक घंटा पहले पहुंच जाए। नहीं तो कई बार विद्यार्थियों को ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ता है कि जाम या कुछ अन्य कारणों से सेंटर पर पहुंचने की हड़बड़ी होती है और वो आपको कहीं ना कहीं परेशान कर देता है।
तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से पहले से पता कर लें कि आप जहाँ रुक रहे हैं वहाँ से सेंटर की दूरी क्या है, कितने देर में आप पहुँच जाएंगे, और एक घंटा पहले सेंटर पे आप चले जाएं। साथ ही जब आपको क्लासरूम में आप जाते हैं, परीक्षा भवन में आप जाते हैं, तो ओ एम आर सीट में जो आपको अपनी व्यक्तिगत जानकारी डालनी है वो बहुत ही अच्छे से सोच समझकर बहुत ही तरीके से उसको डालें, जिससे कि कोई गलती की गुंजाइश ना हो। पुनः जब आपको प्रश्न पत्र मिलते हैं तो प्रश्न पत्रों में सबसे पहले मेरा ये सलाह है कि प्रश्न को संपूर्णता से पढ़ें। कई बार विद्यार्थी जल्दबाजी में उनको लगता है कि प्रश्न बहुत आसान है और आधे प्रश्नों को पढ़कर ही उत्तर दे देते हैं। ऐसी स्थिति से बचें, वो प्रश्नों को संपूर्णता से पढ़ें कि आखिर प्रश्न पूछ क्या रहा है। फिर उसके चार ऑप्शन जो हैं, पहले चार ऑप्शन को अच्छे से पढ़ें, उसको समझें। फिर पांचवा ऑप्शन बीपीएससी में होता है जो एक यूनिक ऑप्शन है, फिर पांचवा ऑप्शन को पढ़ें और तब जाकर निर्णय पर पहुंचे कि अप्रोप्रिएट आंसर या सही आंसर क्या हो सकता है। जल्दबाजी में उसको बिना आधा अधूरा पढ़ के आंसर ना दें, उससे क्या है कि सिली मिस्टेक होने की गुंजाइश काफ़ी बढ़ जाती है। परीक्षा दे रहे हों तो टाइम मैनेजमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। कई बार स्थिति ऐसी होती है कि विद्यार्थी अपना प्रश्न बना रहे हैं और बनाने के क्रम में कोई एक प्रश्न में वो उलझ जाते हैं। उस उलझाव में यदि समय बहुत ज़्यादा लग रहा हो तो मेरा विद्यार्थियों से यह सलाह है कि उस प्रश्न को स्किप करके आगे बढ़ जाएं और पुनः जब सारे प्रश्नों को सॉल्व कर लें और उनके पास समय बचता है तो फिर उस प्रश्न पर लौट कर आएँ और उसको सॉल्व करने की कोशिश करें। अदरवाइज़ कई बार ऐसी स्थिति होती है कि वो आपका समय ख़राब कर देगा और अंतिम में 10, 20, 25 प्रश्नों को आप बहुत जल्दबाजी में बनाने की स्थिति में होते हैं, क्योंकि समय कम हो जाता है। अर्थात समय का प्रबंधन बहुत ही आवश्यक है। साथ साथ आपको अपने घड़ी को सामने रखना चाहिए और इस तरीके से आंसर करना चाहिए कि ना किसी प्रश्न में बहुत ज़्यादा समय लगे और ना किसी प्रश्न को हम जल्दबाजी या हड़बड़ी में करें। तो हमारा प्रबंधन इस तरीके का हो कि सभी प्रश्नों पर कमोबेश हमारी पूरी दृष्टि हो और हमने उसको समझ के ही सॉल्व किया है, ऐसी स्थिति में वो प्रश्नों को सॉल्व करें। एक समस्या कई बार विद्यार्थियों के समक्ष ये भी देखने को मिलती है कि दो तरीके से विद्यार्थी अपने प्रश्नों के उत्तर को ओ एम आर सीट में अंकित करते हैं। एक है कि वो प्रश्न सॉल्व कर रहे हैं और साथ साथ अंकित करते चले जाते हैं, और दूसरी स्थिति होती है कि सारे प्रश्नों को सॉल्व करने के बाद एक साथ ओ एम आर सीट में उन प्रश्न उत्तरों को अंकित करते हैं। दोनों के प्रॉस एंड कॉन्स हैं। पहला केस में क्या होता है कि कई बार विद्यार्थियों ने विद्यार्थी जिन्होंने प्रश्नों का उत्तर ओ एम आर सीट में लगा दिया तो बहुत सारे प्रश्नों को बनाने के क्रम में उन्हें सेकेंड थॉट आते हैं कि शायद जो मैंने ये प्रश्न बनाया उसके जगह पर अप्रोप्रिएट आंसर दूसरा होता, तो ये एक स्थिति होती है। दूसरी तरफ दूसरे केस में क्या दिक्कत आती है कि कई बार विद्यार्थी प्रश्न तो सारे सॉल्व कर लेते हैं समय अनुकूल, लेकिन उत्तर अंकित करने में ओ एम आर सीट में उत्तर अंकित करने के समय उनके पास समय काफ़ी कम बच जाता है। ऐसी स्थिति में वो काफ़ी जल्दबाजी में ओ एम आर सीट को फिल करते हैं और तब सिली मिस्टेक्स होने की गुंजाइश बढ़ जाती है। अतः मैं फिर कहूँगा कि समय का प्रबंधन बहुत ही आवश्यक है। इस तरीके से प्रश्नों को सॉल्व करें जिसमें सभी प्रश्नों पर को आपने बहुत ही अच्छे से समझकर उत्तर दिया है और सभी पर समभाव समभार से आपने उत्तर देने की कोशिश, ओ एम आर सीट को, अ, अ, कलर करने की कोशिश की है, कोई हड़बड़ी जल्दबाजी की स्थिति ना रही हो। तो इस तरीके के छोटे-छोटे से जो टिप्स हैं अभी के समय में वो, अ, लाभदायक आपको होंगे और सिली मिस्टेक्स होने के गुंजाइश कम हो जाएंगे और वो स्थिति काफ़ी अच्छी आपके लिए होगी। मैं पुनः एक बार कहूँगा कि अब पीछे किए गए बातों को याद करने से कोई लाभ नहीं है कि आपने क्या पढ़ा, क्या छोड़ा और क्या अच्छा कर सकते थे, उन सब चीज़ों के एनालिसिस का समय अब नहीं है। अब दो दिन को अपने अनुकूल करने का समय है और इसमें दो तीन बातों का ही ध्यान रखने का है। अव्वल तो मैं हमेशा ये कहता हूँ विद्यार्थियों को कि लास्ट टाइम में कोई नई चीज़ ना पढ़ें, पुरानी पढ़ी हुई चीज़ों को ही रिवाइज़ करें। लेकिन किसी विद्यार्थी को ऐसा लगता है कि किसी इम्पॉर्टेंट टॉपिक को दो घंटा हम पढ़ लेंगे तो शायद हमारा वहाँ से कुछ अच्छा क्वेश्चन निकलने की गुंजाइश बनेगी, तो उन टॉपिकों को आप पढ़ सकते हैं। लेकिन कोई बड़ा टारगेट फिक्स ना करें जो हो ही नहीं सकता है और फिर उसके चक्कर में आप और परेशान हो जाएं और भी आप में घबराहट उत्पन्न होनी शुरू हो जाए कि ये तो मेरा छूट गया। आपको मैं पुनः कह रहा हूँ कि जिन विद्यार्थियों ने बहुत अच्छे से पूरे साल तैयारी की है उनके पास सारा मटेरियल है, घबराएं नहीं, शांतचित्त होकर समयानुसार परीक्षा भवन में पहुँचे और परीक्षा भवन में टाइम मैनेजमेंट का ध्यान रख के सभी प्रश्नों को बहुत अच्छे से पढ़कर उसका उत्तर दें। निसंदेह बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस आपका होगा। भावी शुभकामनाएं आप सबों के तैयारी, आप सबों के परीक्षा के लिए कि आप बहुत बढ़िया परीक्षा दें और आपका रिजल्ट आए।
एक सवाल यह भी है कि विवाद होने के कारण बच्चों के पढ़ाई पर असर पड़ा, ऐसे में वो कौन-कौन जो मूल मंत्र हैं जो बच्चों के परीक्षा में सहयोग दे सकता है, आ, आप बता सकते हैं?
देखिए, विवाद की तो जो बात थी वो खत्म हो गई, वो तो अब सोचने का समय ऐसे भी नहीं है, अब तो दो दिन बाद परीक्षा है। रही बात मूल मंत्र की, तो मैंने चार बातें बताई। पहली बात कि भाई आप दो दिनों में शांतचित्त होकर उतनी ही पढ़ाई की कोशिश करें जितना आसानी से आप कर सकते हैं और अपने अंदर उत्पन्न हुए एंजाइटी, घबराहट को दूर करने की यथासंभव कोशिश करें और आप कूल माइंड से परीक्षा भवन तक जाने की कोशिश करें, पहली बात। दूसरी बात, परीक्षा भवन में समय के पहले पहुंच जाएं जिससे कि हड़बड़ी की स्थिति ना हो। तीसरी बात कि प्रश्नों को बहुत ही अच्छे से पढ़ें, समझकर तब उसका उत्तर दें। चौथी बात कि परीक्षा भवन में समय प्रबंधन का बहुत ही ध्यान रखें, जिससे कि कोई प्रश्न जल्दबाजी में ना सॉल्व करें और किसी प्रश्न पर अन्यथा ज़्यादा समय ना लग जाए। अगर जो इन चीज़ों को आप फॉलो करेंगे तो संभवतः परीक्षा में आप बहुत बढ़िया परफॉर्म करने की स्थिति में रहेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप सुन रहे थे कि क्या कुछ कहना था Chanakya IAS Academy के कृष्णा सर का। साफ तौर से इन्होंने उन बच्चों को सजेशन दिया जे, जो जिन बच्चों को बीपीएससी सड़सठवीं की 30 सितंबर को परीक्षा है, ऐसे में अंत समय में कैसे वो पढ़ाई करें, कैसे रिवीजन करें, काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने बताया। उम्मीद करते हैं कि इनकी बातों से आपको जरूर लाभ पहुंचेगा। इस पर बस इतना ही, बने रहिए news4nation के साथ। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। धन्यवाद।